नमस्कार दोस्तों स्वागरता है आप सभी का एक नए गेमपले वीडियो में और लास्ट पार्ट में हमने देखा कि डेमियन जो है वो सुसाइड कर लेता है हाला कि हमने उसको बचाने की काफी कोशिश की बट हम उसको बचाने में नाकाम्याब रहे तो फिलहाल तो हमें जा गुद और बैग तिंग ओके दोस्तों तो अब इसको थोड़ा थोड़ा भरूसा हो रहा है हम पर तो आइधिंक यह हमको कुछ बता सके उस जो एक्स कमांडर था उसके बारे में सो फ्रेंड्स लगता है पी के कमांडर जो नया कमांडर है अच्छली में वो उसको लगता है कि यह सोफी जो है यह सामिल हो सकती है जो एक्स कमांडर था लूकस उसके मर्डर में बट वो भी शोर नहीं है क्योंकि अगर इसने मारा होता तो यह अब तक यहां से जा चुके होते तो उन्होंने हमको काम सोपत है इंटरोगेट करने के लिए इसको बट इसके साथ जो यह इसका जबरदस बॉडी गार्ड आपको दिख रहा है इसके सामने तो हमारी चलनी नहीं थी तो हमें इसे प्यार से ही बात करनी थी तो हम इससे बात करने आये थे तो इसने कहा कि पहले जाओ जाके हमारी सोसाइटी के लोगों का भरोसा जीतो तब हम तुमसे बात करेंगे तो उसके बाद हमने एक दो मिशन किये और अब यह फाइनली हमसे बात करने को रेडी हो गई है तो देखे हैं क्या आउटकम आता है जो वो हमको क्रिस्टल्स मिल रहे थे वो बॉम्बिंग की वज़े से वो प्रोडक्ट बने थे और वो काफी कीमती है प्रेटी दो तुम भी हो सेनरीट है ठीक है मुझे जाना पड़ेगा अलबर्टो और उसके पास में ठीक है चलते यानि दोस्तों हमको फिर से जाना है बाजार के अंदर में और चलो भाई दरवाजा खोल के चलते हैं जल्दी से और फिर उसके बाद देखते हैं हमको कौन सी जॉब मिलती है ओके ठीक है क्राफ्ट मस्तर से बात करते हैं देखते हैं क्या बताता है यह को और यह तो मुझे थोड़ा है साइकिक लगता है ओके तो दोस्तों सोफी का भाई और बार्णी यह जो गए हुए हैं क्रिस्टल्स की तलाश में तो अब मुझे माजरा समझ में आ रहा है अब हक ले जल्दी बोल अब हक ले जल्दी बोल अब हमको जाना फैसन स्टोर और वेंड मिल जहां पर सोफी का भाई मिलेगा हमको तो चलो भाई लोग फटा फट चलते हैं इसका पर आए यह फेली भाई मुझे का तो इसका भाई भी मुझीमत में भशा हो सकता है बर्णी क्योंकि अभी कुछ देर पहले वो क्राफ्ट मास्टर से उस जगए का एड्रेस पूचके गया है जहां पे वो क्रिस्टल मिलते है और आई थिंक जोंबी से भरी उस जगए में ज़्यादा सवाई तो नहीं कर पाएगा क्योंकि हमारे इपना हर कोई स्किल नहीं होता है भाई बेबी तुम उसको बाद में माड लेना पहले उसकी जान तो हमें बचा लेने दो ओके बर्णी पहले से थोड़ा गायल है और मुझे ये बात आईटर ने बताई थी कि जो पीके कमांडर का मर्डर था वो भी मेबी थोड़ा वांड़े था मतलब गायल था तो मुझे कुछ डाउट हो रहा है कि बर्णी ही तो कहीं उसके मर्डर नहीं है क्या ठीक है से रीटा तुमारे लिए तो कुछ भी करेंगे तो अभी जा रहा है हमको बर्णी के पास में और दर्वाजा रहा ये चल भाई गेट खोल और चल बाहर अभी तो खैर दिन है तो कोई टेंशन नहीं होनी चाहिए और मैं उसको ट्रैकिंग पे डालता हूँ इन्वेस्टिगेट था न्यू थ्रेट ओके दोस्तों तो चलते हैं पढ़ते हैं फटा फट इससे पहले की रात हुजाए हमको बर्णी को ढूंडना पड़ेगा और आई थिंक मुझे जाना इधर साइड में ओ भाई साब ये जोंबी है क्या ओके मुझे लगा ये जोंबी है इस तरह से जुका खड़ा था ओओ इधर तो जोंबी लोग टैल है मैं नहीं जा रहा है उनके पास में तो चलो भाई लोग पहले तो या वो अंदर है क्या मुझे लग रहा था छट पे है पट शायद वो अंदर है मैं तो उसके उपर ही जम्प कर गया खैर जो भी है उसका काम तो हो गया तमाम और अब हम बढ़ेंगे आगे खैर और अगर ओ शिट कोई ओ भाई क्यों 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 भाई मैंने इसको देखा कैसे नहीं ओ तरी और इसके मित्र भी आ गए ठीक है आजाओ और बाई मेरा स्टेमिना डिप्लीट हो रहा है और यार ये तेल तब बहुत फैंटम बन रहा है आजा और ये लेटे लेटे आ रहा है चल बे ओके हो गया काम हो गया बाई दोनों का अब मारा है तो इनकी तलाशी भी ले ले ठीक है और ये गेट तो खुलने से रहा है अब मुझे लगता है मुझे उपर सही जाना था फाल्तु में मैं आ गया इनसे भिडंत करने खैर जो भी हो थोड़ा बहुत तो लूट मिल गई अपने को तो फिलाहाल तो चलते है उपर येस इधर ही रास्ता कहीं पे है और कहां पे ये देखना पड़ेगा ओ भाई गद्दा पड़ा हुआ है गद्दे पे कुदूरा मैं ताकि ही गद्दे पे कुदने से चोड़ना लगे ओ गोड़ वाट दा है इस दिस वाट दा ठीक है करते है पंगा ओ गद्दे ओ भाई साब ये तो जादा ही खतरनाक है ओ तरी और शाग लगा रही है ये तो ओ नो मैं कैसे लड़ू भाई इससे और इसके तो भाई बंदू भी आ रहे है ओ भाई भाग ले भाग ले और अपने साथ चंगो मंगो को भी ले आ रहे है ऑ हमरे थोड़ दे खोड़ दे वो आ जाएगा थेरा पाप वाजैएगा वह हैंग शेट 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 I have to run I have to run Well काफी ज़्यादा ताकतवर है वो के दोस्तों अभी वो वही पे खड़ा हुआ है और एक गैस टैंक हमको और मिल गया है चल भाई एक बार और पंगा हो ही जाए फेक दे फेक दे थोड़ा दूर गिरा उससे अरे भाई साब थोड़ा और क्लोस गिरता तो ज़्यादा अच्छा रहता खेर क्या कर सकते हैं और यहां पर एनमीज तो काफी हो गए हैं और गिरा एक तो गैस टैंक और मिल गया और इससे ओ शेट भाग बेटा भाग गैस टैंक तो ऐसे ही फट गया और हम कुछ कहास कर भी नहीं पाएं वहाँ पर वो स्क्रीम कर रहा है मतलत कि अपने साथियों को बुला रहा है और इससे पहले कि और बंदे आएं मैं इसको मारने की पूरी कोशिश करूँगा ओके निपड गया भाई निपड गया और पहले तो चले हम उपर ओके नॉइज और ये नॉइज अट्रैक करेगी इसके साथियों को वो देखो डून रहे है ओ भाई साब बड़ी तेजी से आ रहे है मैं नहीं रुक रहा यहां पर एक लम्हा भी नहीं एक सेकेंड भी नहीं चल बाई उपर चल जल्दी से चल जल्दी से इससे पहले कि और इसके साथ ही आजा है लूटूंगा तो मैं बाद में ओके क्या फीछा छोड़ दिया दोस्तों आप लोग मेंचे फटू कह सकते हैं बट क्या करूँ I think मेरा फीछा छोड़ दिया उन्ने गया नीचे गया नीचे गया नीचे गया वाह बहुत सही अब मैं नीचे जा सकता हूँ ओके फ्रेंड्स तो I think मुझे नीचे चलना चाहिए और जिसको मारा था उसके पास अगर कुछ मिलता है तो मैं वो कलेक करता हूँ ओके भाई लोग इसको तो जो मारने से जितना आइटम हमको मिल सकता था वो मिल गया है और भाई साब इसको मारने की चक्कर में मैं उसको तो भूली गया उसके भाई को तो चलो भाई लोग फटा फट चलते हैं आगे की तरफ और टाइम खोटी नहीं करते हैं यह तो भाई कुट्टे की मौत कही जाएगी पिछवाडे पिलाथ और उसी के साथ कल्याण ओके जॉम्बी तो काफी है बट ओ भाई इसको क्या हो गया ओ सिगरेट पी रहा है साले खासी आ रही तो सिगरेट क्यों पी रहा है ठीक है बढ़ते आगे हलाकि मैं नीचे से जा रहा हूँ बट मुझे कोई टेंशन नहीं है क्योंकि बै जैसे ही मुझे खत्रा लगेगा मैं भग जाओंगा उपर तो दोस्तों जादा फैंटम ना बने हम चले ऊपर चले चड़ा भाई यहां पर किसी के खासने की आवाज आ रही है कर शेटिटो नियुक्षा नुटत उसके पास आप उसके पहुंच भी और ये देखो भाई दो जोमीज ने इसको बिचारे को निप्टा दिया काश हम थोड़ी दिर पहले आ जाते बट कोई बात नहीं क्या कर सकते है और अब हमको जल्दी ही आगे बढ़ना पड़ेगा वरना उसके भाई तक पहुंसने में हम काफी लेट हो जाएंगे इसमें क्य ओ यहाँ पर कुछ है क्या लेने लाएक ओ यह तो बॉंटी इस है इसे लड़ने का फायदा नहीं वो जोम्बी ओ भाई साब वो जोम्बी इसको मार रहे हैं मेरे लिए ही अच्छी बात है क्यों उनको फाल तुम्हें उनसे लड़ना फिलाल तो हम बैरनेट को बचाने चलत है इसका मतलब रात होने वाली है तो मुझे कुछ न कुछ ऐसी जगए ढूननी पड़ेगी जहां पर मैं आराम कर सकूँ ओके तो हम यहाँ पर लोकेशन पर तो आ गए हैं जहां तक हमें आना था और यहीं पर बरनेट हमको मिलेगा ओ गॉड़ बहुत ही डरावनी चागए है वाट था हेल क्या हुआ तरे को ओके तो कुछ इंफेक्टर ने अटेक किया और इनकी यूवी जो है वो सब खराब हो गई है तो मुझे इसकी हेल्प करनी पड़ेगी यार ओ शेट मैंने ये क्या कह दिया मैं कुछ और कहना चाहता था बट मैं क्या करूँ कोई बात नहीं ठीक है फिलाहल ओ माई गॉड ओ नो ये तो मैंने बंगा कर दिया ऐसे ही उनके पास चड़ गया मैं और अंदर तो पूरी वानर सेना है तो दोस्तों मैं कैसे जाओंगा अंदर क्योंकि अंदर तो देख रहे हो ओ गॉड ये क्या है कैसे पहुंचूंगा मैं बढ़ने तक ओ शिट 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 ये तो जाग गए मैं तो सोच रहा था यह सो रहे हैं बट बाई साब ओ नो I think मुझे लगता है कि अभी मैं जाके कैम्प में रेस्ट करता हूँ थोड़ी देर बाद मैं वापस आऊंगा और फिर इन से आमना सामना करूँगा ओ भाई साब ओके एक तो गया तरह साथी ओके ठीक है यहाँ पर हमको मेडी पर क्राफ्ट करने के लिए काफी सारा सामान मिल जाएगा यह अच्छी चुई चलते चलते जितना भी है मैं सब लूट लेता हूँ और फिर मैं थोड़ी देर बाद वापस आऊंगा यहाँ पर बरनेट के लिए ओके तो क्या सब मैंने लूट लिये अभी कुछ बचा है ओके यह फ्लार्स तो बचे ही थे तो चलो भाई लोग मैं जल्दी से क्राफ्ट कर लेता हूँ पहले तो मैं मेडिसिन क्राफ्ट करूँ ठीक है क्राफ्टिंग तो हो गई अपनी पूरी बट अभी क्या है कि हमको जाके बरनेट के पास पहुंचना है बट वो जगए पूरी तरीके से भरी वी है जोंबी से यार ओ ओ ओ ओ ओके वो सामने विंड मिल है तो मैं चलता हूँ पहले विंड मिल अपने लिए एक जगए तयार हो जाएगी तो मैं थोड़ा सा जादा सिक्योर रहूँगा और इतनी चैनल चिलाने की आवाजे आ रही है कि भाई मुझे काफी जादा डर लग रहा है बट ठीक है कोई बात नहीं देख लेंगे जो भी होगा ओके उपर तो आ गए है यहाँ पर और यूवी लाइट भी है यहाँ पर कि अपने लिए अच्छा रहेगा चल बाई चल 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 और यहाँ से ओके सामने जाना पड़ेगा ओके इधर कूदना है बहुत सही उपर तो आ गए काफी और यहाँ से किधर जाना है कोई रास्ता तो होना चाहिए यह रा ठीक है ठीक है ठीक है उधर सामने पकड़ना पड़ेगा चल बाई चल जा जल दी से एंड टाइम पे उपर आ गए हम वरना तो अभी हम नीचे गए होते क्योंकि स्टेमिना हो गया था डिपलीट पूरी तरीके से ठीक है और आई थिंक जितना उपर आना था हम आ चुके हैं और इसको विंड मिल को हम एक्टिवेट करते हैं चल बाई शुरू हो जा येस तो फाइलली इस विंड मिल को हमने एक्टिवेट कर दिया है और यहाँ पे और ज़्यादा सॉवाइवर्स रह सकते हैं और ये अपने लिए एक स्रेफ जोन का काम करेगी तो दोस्तों अभी बरनेट के पास जाके हमको मिशन करना है तो उस चक्कर में ये जगे अपने लिए बहुत ही सेफ हो गई और वेंड मिल स्टार्ड हो गई है बाई लोग के फ्रेंड्स तो अब चलते हैं वापस अपने मिशन पे बरनेट के पास में तो चलो यहाँ से नीचे जा सकते हम तो चल बाई जल्दी से ओके ठीक है आजाओ देख लूँगा तुमको भी ओपे छोड़ दे ना लाए आजा आजा तुम्हें तो सरीया में घुसा के मारूँगा दुनों को यह देखो इसका फायदा है यह जो सरीया निकली है इसमें से यह फायदा हुआ अब कुछ मिलता है तुम्हारे पास तो वो भी ले लेते हैं अब मारा है तुम्हें तो अबे भीखारियों कि तरह घूम रहे हो तुम लोग तो तो फिलहाल तो चलना पड़ेगा हमको इधर साइड में सर्स दर बर्नी नियर बाई और बर्नी कहां पे होगा मुझे पता है कि यहीं कहीं पे होगा बट यह जगए पूरी तरीके से भरी हुई है जोंबी से तो इससे पहले है कि यह जग जाए हमें थोड़ा सा होशियार रहना पड़ेगा ठीक है सोफी को तो हमने बता दिया है कि हम भाई यहाँ पहुँच गए हैं और यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा निप्टाना पड़ेगा इन लोगों को हमें ओके मैं वेट नहीं कर सकता इनको निप्टाना पड़ेगा वरना यह अपना काम खराब करेंगे ओ शिट आपे छोड़ें मेला है ओ भाई साब मैं तो फस गया ओके यहाँ पे ऊपर मैं थोड़ा सेफ रह सकता हूं ओके अबे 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 छोड़ दे छोड़ दे ठीक है यह तो गया तो मुझे हेल्ट किट यूज कटी चाहिए क्योंकि हेल्ट किट काफी लो हो गई है चले आ रहे हैं जैसे भंडारे में आ रहे हो ठीक है यहाँ पर ये एक बंदा मरा पड़ा हुआ है इसको देखते हैं ये कौन है आ ये रेडियो तो उसी का है यहां पे Sophie एक मुझे रेडियो मिला है और एक बॉड़ी मिली है जो एकी मेल है और पता नहीं यह कौन है ओके यह बढ़नी नहीं है यह कोजेक है मतलब Sophie का भाई हो सकता है अभी जिन्दा हो तो हमें आगे बढ़ना पड़ेगा ओके ठीक है दोस्तों बढ़ते आगे और देखते हैं बढ़नेट कहाँ पर है ओ भाई साब इतना चादा अंधेरा हो रखा है कि यहां पर अपनी हालत खराब होने वाली है लगता है मुझे और यह देखो भाई अटेक हो गया जो भी इसका और इससे पहले कि अपना काम तमाम करें हमें इनका काम तमाम करना पड़ेगा ओ भाई साब यहां पर तो आग फैलने लगी ओ भाई मॉल्टो खतम आजाओ आजाओ सालो ओके आई फिनिस्टेम बट भाई साब भालत खराब हो गई है लाश नहीं लाशे बिच गई है यहां पर तो जोमीस की और बर्नेट तेरे चक्कर में मरते मरते बचे हैं अब तो गेट खोल दे भाई मेरे बर्नी गेट खोल नहीं तो पिटेगा बे बहुत बुरा पिटने वाला है मेरे हाथ वसकी यह रहा यह रहा अब बावली पूछ अब पूछ रहा है दे गान अगर तेरी बहन से इंक्वैरी नहीं करनी होती तो तुझा ही यहीं पर पटक के मारता बहुत ज़ादा अब ये कोन है बर्डी बटा तुम्हारी हाथ हाब है वापस चलो अपनी बैंड के पास में आइवल लुक फॉर हैं तुझा ओके ठीक है इसके दोस्त को हमें डूनना है और ये जो है यहां से जा रहा है या यहीं पर रुकने वाला है हमें इसके दोस्त को डूनना है तो दोस्तों ये वीडियो हम यहीं पर खतम करते हैं मिलेंगे नेक्स पार्ट में और इसके फ्रेंड को भी डूनेंगे और इसको यहां से ले करके चलेंगे तो फिलाल ये वीडियो हम यही पर रोकते हैं और ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट शेक्षन में जबू बताएं वीडियो पैसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें शेयर करें तो मिलते हैं नेक्स पार्ट में तब तक के लिए बाबाई गुनाइट शबागर अस्तला विस्ता दस्वेदानिया